हेलो फ्रेंड्स, तो आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। और आज की वीडियो काफी ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड काफी ज़्यादा नॉलेजेबल होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो ऐसे फोनों का कंपैरिजन करने वाले हैं कैमरे टेस्ट का, जो कि प्राइस के मामले में भाई बहुत ज़्यादा डिफरेंस रखते हैं, काफ़ी ज़्यादा अंतर रखते हैं। पहले जो फोन है ये है हमारे पास आईटेल का S23 plus वाला फोन, देख सकते हो। इसमें आपको जो है कैमरे के मामले में बात करी जाए तो बैक में आपको पचास मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है और वहीं पर फ्रंट की बात करें तो बत्तीस मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। मात्र साढ़े बारह हज़ार रुपये का मैंने ये फोन है वो परचेज करा था, बारह हज़ार दो सौ उनचास रुपये का। लेकिन अब जो है इसका प्राइस भाई वो बढ़ चुका है, पहले सेल चल रही थी, लेकिन अब इसके प्राइस की बात करें तो इसका प्राइस हो चुका है यहाँ पर जो है तेरह हज़ार दो सौ उनचास रुपये का, यानी कि एक हज़ार रुपये जो है बिल्कुल ठोर बढ़ चुके हैं। वहीं पर दूसरा फोन आता है हमारे पास, ये आता है वीवो का V twenty nine E five G वाला फोन। इसमें कैमरा आपको मिल जाता है बैक में जो है सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का ओ I S camera आपको देखने को मिलता है, फ्रंट में मिलता है पचास मेगा पिक्सल का। ये आता है उनतीस हज़ार रुपये का अगर आप इसको ऑनलाइन परचेज करते हो तो। अब इन दोनों फोन्स में कैमरा हम टेस्ट करने वाले हैं, आपको इसमें सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का, पचास मेगा पिक्सल का, बत्तीस मेगा पिक्सल का फ्रंट कैमरा के बाकी में एक्चुअल में ये काम करेंगे या नहीं, तो वीडियो रिकॉर्डिंग करके देखेंगे। साथ ही हम इसके जो है फोटो जो है क्लिक करके देखने वाले हैं फ्रंट से भी और बैक कैमरे से भी। तो डिटेल्स वगैरह आपको कैसी मिलने वाली है वीडियो को पूरा देखना शुरू से लास्ट तक। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए यहाँ पर शूट करते हैं वीडियो पहले, सबसे पहले फिर कैमरा टेस्ट यहाँ पर जो है कुछ सैंपल्स लेके देखते हैं।
यहाँ पर आप देख सकते हो दोनों फोन में फ्रंट कैमरे से वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, इनका खुद का माइक मैं यूज कर रहा हूँ और दोनों ही फोन में जो आपको सेम फ्रेम रेट आपको देखने को मिल जाती है। दोनों ही फोन्स के अंदर आपको टेन एटी पी में थर्टी एफ में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो और डिटेल्स वगैरह आपको कुछ इस तरह देखने को मिल जाएगी, तो आपको देख सकते हो। यानी कि दोनों फोन्स में सेम फ्रेम रेट आपको मिल जाता है। एक फ़ोन में है पचास मेगापिक्सल का वीवो वी ट्वेंटी नाइन वाले में, और यहाँ पर जो है itel S23 यानी कि प्लस वाले फ़ोन में इसमें आपको मिल जाता है बत्तीस मेगापिक्सल का कैमरा। और डिटेल्स वगैरह आपके सामने है और खुद कमेंट करके बताना कि दोनों ही फोन में से आपको कौन से फ़ोन का जो कैमरा है वो आपको बढ़िया लग रहा है।
तो गाइस आपने जो ये वाली वीडियो देखी है दोनों फोन में फ्रंट कैमरे से बनी थी, एक में था आपको बत्तीस मेगापिक्सल का कैमरा और एक में पचास का कैमरा। आपने डिटेल्स वगैरह देखी होंगी और आप खुद ही कमेंट करके बताओगे। पहले अभी जो इसके बैक कैमरा देखो, बाकी फोटो देखो। अब जो हम ट्राई करने वाले हैं बैक कैमरा है जिसमें आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल मिलने वाला है और यहाँ पर जो पचास का। अब ये वाली आप पहले वीडियो देखो।
ये वीडियो जो रिकॉर्ड हो रही है इनके बैक कैमरे से हो रही है, जिसमें एक में आपको sixty four mega pixel O S camera मिल जाता है वीवो वाले में, और आईटेल वाले फोन में आपको जो है यहाँ पर मिल जाता है पचास मेगापिक्सल कैमरा। और डिटेल्स आप देख सकते हो, माइक दोनों फोन में इनका खुद का यूज हो रहा है और यहाँ पर माइक में भी डिटेल्स वगैरह आप देख सकते हो। यहाँ पर एक चीज और आप इसमें मिल जाती है itel S23 plus वाले फोन में, इसमें आपको जो है टेन एटी पी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। इसमें आपको एक ही फ्रेम रेट मिलता है जो कि मिलता है आपको थर्टी एफ का, जबकि आपको वीवो वी ट्वेंटी नाइन वाले फोन में आपको इसमें दो फ्रेम रेट मिलते हैं। पहला तो मिलता है वीवो वी ट्वेंटी नाइन वाले फोन में, इसमें पहला मिलता है टेन एटी पी में थर्टी एफ में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो और सिक्सटी एफ में दोनों में। तो सनलाइट बिल्कुल मेरे सामने है और जैसे आप जो है सनलाइट में आते हो, आउटडोर में वीडियो रिकॉर्ड करते हो तो आपको पास लाइटिंग वगैरह आप देख सकते हो। जैसे अभी मैं छाँव में था, अब जो है यहाँ पर लाइटिंग वगैरह पड़ ली है तो सनलाइट बिल्कुल ऊपर पड़ ली है। तो ये चीज़ आप देख सकते हो, वीडियो में आपको साफ साफ दिख रहा होगा कि किस तरीके से जो है आप वीडियोस में रिकॉर्ड कर सकते हो, किस तरह की डिटेल्स वगैरह आपको सामने है।
तो आपने दोनों की बैक कैमरे की वीडियो भी देख ली होगी। इसमें जो था हमारे पास वीवो का जो था फोन था ना, ये वीवो वाला, इसमें आपको बैक कैमरे में दो, यानी कि आपको दो फ्रेम रेट मिलते हैं। दोनों ही फोन में फ्रंट कैमरे से बनाओ या बैक कैमरे से बनाओ, फुल एच डी प्लस ही वीडियो रिकॉर्ड करते हैं टेन एटी पी में। बट अगर आप इसका बैक कैमरा यूज करते हो तो आपको इसमें दो फ्रेम रेट मिल जाते हैं। पहला जो है टेन एटी पी में थर्टी एफ और टेन एटी पी में सिक्सटी एफ। लेकिन आपको itel S23+ वाले जो फोन है इसमें आपको एक ही मिलता है टेन एटी पी में थर्टी एफ का। तो मैंने इसमें थर्टी एफ रिकॉर्ड करा और इस वाले फोन में वीवो वाले में इसमें जो है सिक्सटी पे किया। वीडियो देख सकते हो भाई कितनी ज़्यादा बेकार मुझे देखने में लगी यार। वीवो से ये उम्मीद ना थी कि उनतीस हज़ार रुपये का फ़ोन देने के बाद भी कैमरा क्वालिटी देखी आपने। भाई खुद ही कमेंट करके बताओ कि दोनों फोन में से कौन से बेस्ट लगी। यानी कि बारह तेरह हज़ार रुपये मिलने वाला ये आईटेल का नॉर्मल सा फोन भाई हर चीज़ में यार इसको टक्कर दे रहा है। डिस्प्ले में मैं इनका कंपैरिजन करा, डिस्प्ले आपको सेम मिल रही है दोनों फोन में, कर्व डिस्प्ले मिली और यहाँ पर जो है आपको सेम एमोलेड पैनल मिला वगैरह, वो आप देख लेना उसमें भी। अब यहाँ पर जो कुछ फोटो वगैरह मैं आपको दिखाता हूँ, पहले फोटो देखो और उसके बाद जो है आप भाई अपनी जो कमेंट वगैरह है वो आप फिर मुझे बताना कि फ़ोन में आपको कौन सा जो है सबसे बेस्ट रहने वाला है। तो दोनों ही फोन के अंदर हमने पहले तो फ्रंट कैमरे से एक सेल्फी क्लिक की और आप देख सकते हो फोटो आपको कुछ इस तरह के मिलते हैं। डिटेल्स वगैरह दोनों में अगर बात करी जाए तो यहाँ पर आपको उन्नीस बीस का अंतर आपको देखने को मिलेगा, थोड़ा बहुत कलर्स वगैरह में देखने को मिलेगा, बट इतना ज़्यादा खास अंतर भी देखने को नहीं मिलेगा जितना प्राइस के हिसाब से। तो यहाँ पर देख सकते हो पहला, तो इसके बाद यहाँ पर आपको दूसरा जैसे मैंने फोटो क्लिक किया, ये भी फ्रंट कैमरे से था और इस वाले फ़ोन में भी डिटेल्स वगैरह और जो बैकग्राउंड कलर्स वगैरह हैं वो आप देख सकते हो। तो कितना कैमरा आप खुद ही कमेंट करके बताओगे, ठीक है। इसके बाद जो है हमने फिर से एक फोटो क्लिक किया जो कि मैंने करा था यहाँ पोर्ट्रेट मोड में, फ्रंट कैमरे से पोर्ट्रेट मोड यूज़ करा। पोर्ट्रेट मोड में दोनों फ़ोन में पोर्ट्रेट मोड काफ़ी बढ़िया मिल जाता है वैसे तो। और बाकी यहाँ पर जो कलर्स वगैरह देख सकते हो और जो फेस है ना वीवो वाले फ़ोन में देखो और itel S23 वाले यानी जो प्लस वाला फ़ोन है इसमें देखो, आपको भाई साफ साफ अंतर दिख जाएगा यार, बिल्कुल हद होती है किसी चीज़ की। इसके बाद मैंने अब बैक कैमरा यूज़ करा दोनों ही फ़ोन में, 50 का मेगापिक्सल का भी और 64 मेगापिक्सल का भी। तो ये था बिना पोर्ट्रेट मोड के, जो कि वन एक्स पे मैंने क्लिक करके खींचा था नॉर्मली। और यहाँ पर डिटेल्स वगैरह देख सकते हो दोनों फ़ोन में सेम सी लग रहा है, ज़्यादा खास अंतर नहीं मिलेगा। इसके बाद मैंने जो है सेम फोटो क्लिक किया दोनों में, सेम यही था टू एक्स पे। तो मैंने थोड़ा जूम करा क्योंकि दोनों फ़ोन में आपको टू एक्स का जूम मिलता है, तो टू एक्स मैंने जूम करा तो यहाँ पर टू एक्स में आप देख सकते हो डिटेल्स वगैरह दोनों फ़ोनों में, और कमेंट करके बताना कि दोनों फ़ोन में से कौन से फ़ोन में आपको जो है फोटो बढ़िया लगा। इसके बाद मैंने दोनों फ़ोनों में पोर्ट्रेट मोड यूज़ करा और पोर्ट्रेट मोड में भाई इतनी गंदी फोटो आई है ना, वीवो वी ट्वेंटी यहाँ पर नाइन ई वाले फ़ोन में देख सकते हो। और इससे ज़्यादा बढ़िया भाई मुझे जो भी यानी कि बारह तेरह हज़ार रुपये मिलने वाला फ़ोन है, इसकी अच्छी लगी यार फोटो, हद होती है। आप देखो खुद ही कमेंट करके बताना आप, ठीक है। उनतीस हज़ार रुपये वाला फ़ोन यहाँ इतना कैमरा, इतनी हमें उम्मीद रहती है कि अच्छा कैमरा होगा, कैमरे के लिए ले रहे फ़ोन, तो वो उम्मीद नहीं मिली हमें भाई। तो अब हम बात करते हैं कैमरे टेस्ट के बाद हमें इन दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन जो है सेलेक्ट करना चाहिए। तो पहला अगर मैं बात करूं तो भाई ये हमारे पास जो है आईटेल का S23+ वाला ही फ़ोन सबसे आगे रहने वाला है। आपको बारह तेरह हज़ार में मिलने वाला है, कर्व डिस्प्ले मिल जाएगी, डिस्प्ले आपको एमोलेड पैनल वगैरह सब चीज़ आपको देखने को मिलने वाला है। वहीं पर अगर बात करें कैमरे की तो भाई आपको वीवो के मुकाबले में भाई काफ़ी बढ़िया जो है कैमरे क्वालिटी मिल जाती है देखने को, क्योंकि उनतीस हज़ार रुपये का फ़ोन और एक बारह तेरह हज़ार रुपये का फ़ोन आप भाई डिफरेंस देख सकते हो कितना ज़्यादा है। बट कैमरा क्वालिटी भी यार इसको भी नहीं पीछे छोड़ रहा है तो बेकार है भाई। अगर आप सोच रहे हैं कि वीवो का वी ट्वेंटी नाइन ये आप खरीदोगे तो इसमें आपको जो है अच्छा जो है कैमरा मिलेगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो भाई आप देख सकते हो कितना यार इतना बेकार कैमरा नहीं होता है। तीस हज़ार रुपये, उनतीस हज़ार रुपये आप खर्च कर रहे हो तो एक अच्छा ढंग का कैमरा तो आपको मिलना चाहिए फ़ोन के अंदर। और वही चीज़ जो है आपको बारह तेरह हज़ार रुपये मिल रही है सेम चीज़, तो हद होती है। तो अगर मैं बात करूँ, अगर आपको दोनों फ़ोन में से एक फ़ोन लेना तो भाई ये वाला आपके लिए सबसे बेस्ट रहने वाला है। ऐसा नहीं है कि मैं भाई ब्रांड में मैंने यहाँ पर कोई स्पॉन्सर वगैरह मार रहा हूँ कि आईटेल का ही लो, तो भाई दोनों फ़ोन्स के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, वो आपको साफ साफ दिख गया होगा। मैंने वीडियो रिकॉर्ड करी और जो है सेम जगह पर फोटो क्लिक किया, उसमें आपको साफ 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 दिख रहा होगा। बाकी आपको ये वीडियो कैसी लगी यार कमेंट करके जरूर बताना, और आपका क्या ओपिनियन है वो कमेंट में जरूर लिखना, और चैनल पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।